नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Headlines न्यूज़ नेटवर्क पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। देश के सबसे बड़े प्रदेश उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और इलेक्शन कमीशन भी तय समय पर चुनाव के संकेत दे चुका है। आज हमारे साथ Azad Samaj Party के वरिष्ठ नेता MausamRao जी मौजूद हैं। MausamRao जी की यदि हम बात करें तो Gangoh Vidhan Sabha से Azad Samaj Party के टिकट पर ये भी चुनाव लड़ने का मन बना चुके हैं। चुनाव में किस प्रकार इनकी जीत होगी और किस प्रकार की इनकी तैयारी है, इसी विषय पर आज हम इनसे खास बातचीत करेंगे। MausamRao जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Headlines न्यूज़ नेटवर्क पर।
बहुत बहुत धन्यवाद विपिन चौधरी जी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और धन्यवाद करता हूँ आपका। देखिए,
मौसम जी, सबसे पहला सवाल यही है, Gangoh Vidhan Sabha आपने चुनी है, जीत किस प्रकार से होगी?
मैं जीत की मैं बात करूँ, यहाँ पे लगभग पैंसठ सत्तर हज़ार दलित है और एक लाख पैंतीस चालीस हज़ार मुस्लिम है। अगर हम बीजेपी सरकार को हरा सकते हैं कि यहाँ दलित और मुस्लिम का गठजोड़ होना ज़रूरी है, उसी में मैं Azad Samaj Party से तैयारी कर रहा हूँ और हम चुनाव 2022 का जीत हासिल कर कर रहेंगे Gangoh Vidhan Sabha में।
आपने अभी दलित और मुस्लिमों की बात की, दलित समाज पर तो मायावती जी का बड़ा दावा है।
देखिए, वो समय चला गया। आज एक उभरता सूरज जिसको कहते हैं Chandrashekhar Azad जी हैं, आज वो उत्तर प्रदेश या पूरे देश के अंदर लगभग जो है उसका एक इतना अच्छा कार्य चल रहा है। कहीं पर भी हत्याएं, बलात्कार, ऐसी कोई घटना होती है तो सबसे पहले वो पहुंचने का काम करता है। आज भीम आर्मी, Chandrashekhar Azad भीम आर्मी जो है सौ नंबर पुलिस से पहले पहुंचने का काम कर, करता है। इसीलिए हम लोगों को जो है पार्टी और वोट चुनने का काम करेंगे। हम लोगों के बीच हर समय खड़े होने का काम कर रहे हैं साथियों।
मुस्लिम समाज की भी आप बात कर रहे हैं, मुस्लिम समाज पर तो Samajwadi Party के बड़ा दावा है। Samajwadi Party कहती है कि मुस्लिम हमारे साथ है।
देखिए, मैं आपको बता दूं, पिचासी परसेंट की हम बात करें, क्योंकि हमारे पास दलित, मुस्लिम, ओबीसी जो है लगभग हाँ एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद जी को मान चुका है। क्योंकि आज अस्सी परसेंट की मैं बात करूं, युवा तो हमारे पास एक तरफा हो चुका है दलित समाज का, मुस्लिम समाज भी हमारे पास है, ओबीसी समाज भी हमारे पास है। लगभग हम जो है तय कर चुके और मन बना चुके कि उत्तर प्रदेश में सभी सीटों पर चुनाव लड़ने का काम करेंगे और जीत भी हासिल करेंगे।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी वर्तमान में प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और मुख्यमंत्री जी तो लगातार ये कह रहे हैं कि हमने प्रदेश का चहुमुखी विकास किया है और कानून व्यवस्था को मजबूत किया है। एक बार 2022 के विधानसभा चुनाव में गद्दी पर तो हम ही बैठेंगे।
देखिए, वो टाइम अब चला गया है, क्योंकि अब, अब टाइम जो है सत्ता परि-, परिवर्तन की तरफ है। क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक समय था जब जय श्री राम की बात हुई, लेकिन आज जय भीम की बात हो रही है। जगह जगह उत्तर प्रदेश में जितनी घटना ये वर्तमान सरकार कर रही है, आप देख लीजिए, आप थाने की बात कर लें, पुलिस की बात कर लें, लगभग जो है एक समय था कि पाँच हज़ार रुपये अगर हम एक झगड़ा हो गया और उसका फैसला करवाने चले गए तो लगभग जो है उस फैसले को वापस कराने के लिए भी यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये लगते हैं। लेकिन जब से भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी खड़ी हुई है, सब लोगों के साथ है और किसी का उत्पीड़न भी नहीं हो रहा है, तो हम चाहते हैं कि आने वाले 2022 के चुनाव में सब लोग हमारा साथ दें, क्योंकि हम भी लोगों के बीच में 24 घंटे खड़े होने का काम कर रहे हैं।
आपने Gangoh Vidhan Sabha को चुना है, यहाँ से Samajwadi Party की यदि हम बात करें तो चौधरी इंद्रसेन जी चुनाव मैदान में उतरेंगे, नोमान मसूद जी यहाँ से चुनाव लड़ेंगे और भारतीय जनता पार्टी के चौधरी कीरत सिंह जी तो वर्तमान में यहाँ पर एमएलए हैं। तो आपको किस प्रकार से वोट मिलेगा?
देखिए, जो आज एनआरसी की बात करें, एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद ने एनआरसी में जाकर इस देश के जब एक अहंकार मचा हुआ था एनआरसी और पीएनआर में, तो इस देश के अंदर एक एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद जी जो है जामा मस्जिद पहुंचे थे और उन्होंने उनकी जो है पुलिस को उनको गिरफ्तार कर दिया और मुस्लिम समाज के लिए उन्होंने सत्ताईस दिन जेल काटने का काम किया। तो कहीं ना कहीं मुस्लिम समाज समझ रहा है कि हमारा हितैषी है और दलित समाज तो समझ चुका है कि हमारा हितैषी है।
लेकिन जनता में चर्चाएं हैं कि पार्टी नई है और चंद्रशेखर आज़ाद भी अभी नई पार्टी की शुरुआत की है, कहीं ना कहीं विश्वास थोड़ा अगर दलित समाज की हम बात करें तो मायावती की तरफ ज़्यादा रुझान है।
देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एक एक समय था, उस समय अब निकल चुका, उगते सूरज को सलाम होता है। अब जिला पंचायत जिला पंचायत में देख लीजिए, एक भी मेरे ख्याल से कोई जिला अध्यक्ष भी नहीं बन पाया बसपा का, सहारनपुर की तो बात करें, क्योंकि आज समय Azad Samaj Party का है। जब हमने जिला पंचायत सदस्य के चुनाव था, चुनाव लड़वाए, तो हमें लोग कहते थे कि इनको 500 के वोट मिलेंगे, लेकिन हमने पाँच पाँच छः छः हज़ार वोट लेने का काम किया। सत्रह सत्रह टिकट तो हमारे ऐसे रहे, सत्रह प्रत्याशी जिन जो सौ दो सौ से आ रहे हैं। हम पाँच सौ वाले नहीं, हम हज़ारों की गिनती में अब स्टार्ट हो चुके हैं, लाखों में।
तो वो कौन से मुद्दे हैं जिन्हें लेकर आप जनता के बीच में जा रहे हैं?
मुद्दे हैं भाई, वर्तमान सरकार है जो लोगों का उत्पीड़न कर रही है, हम उसके खिलाफ लोग रोड पर जाकर लोगों की मदद कर रहे हैं। कोई बलात्कार हैं, जैसे हत्याएं हैं, लोगों के ऊपर हत्या अत्याचार हो रहा, तो हम वहाँ सबसे पहले पहुँचने का काम करते हैं। तो लोग लोगों ने अपना मन बना लिया कि Gangoh Vidhan Sabha में भी दलित मुस्लिम ओबीसी का गठजोड़ होगा और वहाँ जो है Azad Samaj Party का Azad Samaj Party की विजय होगी।
जिस तरीके से Gadhbandhan की चर्चाएं हैं, यदि Azad Samaj Party का Gadhbandhan हो जाता है Samajwadi Party के साथ या फिर कांग्रेस पार्टी के साथ, तो फिर किस तरीके की संभावनाएं आपके लिए रहेंगी यहाँ Gangoh Vidhan Sabha पर?
देखिए, वो तय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी करेंगे। वो जहां हमें कहेंगे चुनाव लड़ना है तो चुनाव लड़ेंगे, अदरवाइज वो मना करेंगे हमें Gadhbandhan में सीट देनी पड़ी तो कोई बात नहीं, हम तैयार हैं। हम तो ये चाहते हैं कि वर्तमान सरकार उत्तर प्रदेश से सबसे पहले जाने का काम करे और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष तय करेंगे कि हम किसके साथ Gadhbandhan करें, किसके नहीं करेंगे। हम तो उनकी आवाज़ पर ही अपनी आवाज़ मिलाने का काम करेंगे।
तो ये थे हमारे साथ में Azad Samaj Party के वरिष्ठ नेता MausamRao जी, जो Gangoh Vidhan Sabha से Azad Samaj Party के टिकट पर चुनाव लड़ने का मन भी बना चुके हैं। 2022 के विधानसभा चुनाव और अन्य कई मुद्दों पर इन्होंने अपनी बेबाक राय रखने का काम किया है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।